हाय दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आप सबका स्वागत करता हूं स्माइल फैमिली में। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले चैनल सब्सक्राइब कर ले। मैं आपके लिए हर दिन वीडियो लाता रहता हूं। दोस्तों, आखिर ऐसा क्या हुआ दिलीप कुमार के साथ जो कि ऐसी हालत हुई? बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता चौरानवे वर्षीय दिलीप कुमार का यहाँ एक अस्पताल में किडनी का इलाज चल रहा था। तभी अचानक उनका इलाज कर रही टीम के एक डॉक्टर ने शुक्रवार को कहा कि दिलीप साहब की सेहत ठीक नहीं है, उन्हें डायलिसिस की जरूरत पड़ सकती है। लीलावती अस्पताल के डॉक्टर जलाडी पारकर ने कहा, उनकी सेहत ठीक नहीं है, क्रिएटिनिन की मात्रा बढ़ रही है, हीमोग्लोबिन घट रहा है और पोटेशियम का स्तर बढ़ रहा है, उन्हें डायलिसिस की जरूरत पड़ेगी। वो अभी वेंटिलेटर पर नहीं है। दिलीप कुमार को बुधवार शाम शरीर में पानी की कमी और पेशाब के रास्ते में संक्रमण की शिकायत के चलते अस्पताल में भर्ती कराया गया था। और दोस्तों, दिलीप कुमार की आत्मकथा की लेखक उदय तारा नायर ने कहा, अभिनेता को किडनी की समस्या है और डॉक्टर्स उनका इलाज कर रहे हैं। उन्होंने बताया, मैंने उनके भतीजे और दिलीप कुमार की पत्नी सायरा से बात की है। उन्होंने बताया कि अभिनेता में क्रिएटिनिन का स्तर बहुत ऊंचा है और उन्हें नसों द्वारा दवा दी जा रही है। नायरा ने कहा, उन्हें उम्र संबंधित कारण के चलते आईसीयू में रखा गया है, उनके हृदय की भी निगरानी की जा रही है। नायर ने बताया कि वो गुरुवार को यहां बांद्रा पश्चिम में स्थित अस्पताल में बीमार अभिनेता को देखने गई थी। नायर ने कहा, वो देखने में ठीक लग रहे हैं। दिलीप कुमार उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई किला में आखिरी बार बड़े पर्दे पर दिखाई दिए थे। उन्हें उन्नीस सौ चौरानवे में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और दो हज़ार पंद्रह में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। देवदास, मुगले आजम और कर्मा जैसी फिल्मों में अपने बेमिसाल अभिनय के लिए लोकप्रिय यूसुफ खान दिलीप कुमार ने उन्नीस सौ छियासठ में अपनी उम्र से बीस वर्ष छोटी सायरा बानो से शादी की थी। तो दोस्तों, अभी तक के लिए इतना ही। धन्यवाद।